10.3.4 उपनिवेश्वाद और अफ्रीकी प्रतिरोद अफ्रीका के निवासियों ने अपने सीमित साधनों के बावजूद यूरोपिय शक्तियों का भरपूर प्रतिरोद किया लेकिन उनके जादा तर प्रतिरोद अंतता असफल रहे हैं ब्रिटिश पत्रकार एडवर्ड मोरेल ने कुछ समय अफ्रीका में बिताया था और अफ्रीका पर एक किताब लिखी थी The Black Man's Burden इसमें उन्होंने अफ्रीका के लोगों के प्रतिरोद की असहाय स्थिति को इन शब्दों में लिखा है जो अन्याय और दुर्वयभार एक अफ्रीकी अपने जीवन में सहता है उसका विरोध किसी भी अफ्रीकन के द्वारा अफ्रीका में कहीं भी संभव नहीं है अफ्रीकी मूल के निवासी, यूरोपी श्वेत नसल के पूंजिवादी शोशन, सामराजिवाद और सैन निवाद के सामने बिलकुल असहाय है माजी माजी विद्रोः पूर्वय अफ्रीका में जर्मनी का नियंत्रन था जर्मन शाषन इस शेत्र के लोगों को खाद्यान के स्थान पर नगदी फसल कपास की खेती करने के लिए जबरदस्ती कर रहे थे यह कपास मुख्यता जर्मनी के कारखानों के लिए जरूरी था 1905 में एक एक अफवा फैली कि जादोई पवित्र जल को अगर शरीर पर छुड़क दिया जाए तो जर्मन गोलिया पानी बन जाएंगी लगभग 20 आदिवासी समुदाय के लोग जर्मन हुकुमत से लड़ने के लिए एक हो गए उनका विश्वास था कि उनके भगवान ने उन्हें इस लड़ाई के लिए आदेश दिया है और उनके पूर्वज इस युद्ध में उनकी रक्षा करेंगे यह विद्रो माजी माजी विद्रो के नाम से जाना जाता है किन्तु जब इन विद्रो ही सैनिकों ने अपने भालों के साथ जर्मन सैन ने ठिकानों पर हमला किया तो जर्मन मशीन गन से करीब 75,000 आदिवासी मारे गए इसके बाद आये अकाल में लगबग इससे दुगने लोग और मारे गए इथियोपिया का सफल प्रतिरोध इथियोपिया एक मात्र अफ्रीकी देश था जिसने सफलता पूर्वक यूरोपिये देशों का प्रतिरोध किया सन 1889 में मेने लिख इथियोपिया का शाशक बना उस समय बर्लिन सम्मेलन के बाद ब्रिटिश, फ्रेंच एवं इटालियन लोग सभी इथियोपिया को अपने प्रभाव छेतर में लाने की कोशिश कर रहे थे मेने लिख ने बड़ी चालाकी से इनको एक दूसरे के खिलाफ उप्योग किया इन सब के बीच उसने फ्रांस और रूस से भारी मात्रा में गोला बारूद और बंदूखे खरीद रखी थी सन 1889 में इटली के मैनेलिक के साथ एक संधी की संधी के लिए जो दस्तावेज बनाए गया थे वे इतियोपिया और इटालियन भाषाओं में अलग-अलग थे संधी के अनुसार इतियोपिया का एक छोटा हिस्सा इतली को देना था लेकिन इटली ने पूरे इतियोपिया को अपने संरक्षन में लेने का दावा किया था इसी बीच में इटली के सेना उत्तरी इतियोपिया में आगे बढ़ने लगी फलता मैनेलिक ने इतली के खिलाफ युद्ध की घुश्णा कर दी 1896 में हुए अडोवा की लडाई में इतियोपिया की सेना ने इतली की सेना को हरा कर नया इतियास बनाया